प्रधानमंत्री बनासकांठा के मां अम्बा देवी मंदिर आने वाले हैं और यहां पर वो विधि विधान से पूजा अर्चन करेंगे। देवांग ठाकर जी हमारे साथ हैं जो कि इस मंदिर के मुख्य पुजारी हैं और सबसे खास बात ये है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वही पूजा कराएंगे। देवांग जी, टाइम्स now Navbharat पर स्वागत है। नवरात्रि का पावन अवसर है, जब प्रधानमंत्री यहाँ पर आएंगे तो किस विधि विधान से आप लोग उनको पूजा अर्चना कराएंगे?
प्रधानमंत्री जी दूसरी बार आ रहे इधर और निज मंदिर में निज मंदिर में हम पूजा करवाएंगे और उनको देश की आर्थिक सुखाकारी समृद्धि बढ़े और सभी लोगों का कल्याण हो ऐसी कामना के खास संकल्प करवाएंगे और माता जी का अभिषेक भी करवाएंगे। उसके बाद माता जी की कपूर आरती भी करवाएंगे। बाद में प्रधानमंत्री जी इधर से गब्बर जाएंगे और उधर महाआरती में हिस्सा लेंगे।
देवांग जी, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जब हम यहाँ पर आ रहे थे तो इस शक्तिपीठ के बारे में हमने जाना, पढ़ा, बताया यही जाता है कि ये मंदिर जो है बहुत ही प्राचीन है, लगभग बारह सौ साल पुराना है और माँ की कोई प्रतिमा नहीं है, स्वरूप नहीं है, जो यंत्र है उसकी पूजा की जाती है। इस मंदिर की अगर खासियत की बात करें, इसके पौराणिक महत्व को हम अपने दर्शकों को समझाना चाहें तो जरा इसके महत्व को बताइए।
ये मंदिर पौराणिक मंदिर है, ग्यारह सौ साल पुराना मंदिर है। यहाँ की जो पूजा पद्धति है वो वंश परंपरागत चल चली आती है, मतलब कि गुरु परंपरा के अनुसार निज मंदिर में पूजा अर्चना की जाती है। और यहाँ जो है वो सात दिन की सवारी भी अलग अलग होती है। जैसे मंडे के दिन नंदी पे रहती है माता जी और मंगलवार के दिन सिंह पर रहती है, बुधवार के दिन ऐरावत पर रहती है, गुरुवार के दिन गरुड़ पे और आज शुक्रवार के दिन माता जी की सवारी हंस पे है और शनिवार के दिन हाथी पे और रविवार के दिन बाघ पे रहती है। और इसका विशेष महत्व है ये है कि सुबह में जो स्वरूप है माता जी का वो बाल स्वरूप होता है और दोपहर में जो स्वरूप है वो युवान स्वरूप होता है और शाम को वृद्धा का स्वरूप के दर्शन किए जाते हैं इधर। और लोगों की जो भी मन से कोई भी आदमी अपनी मनोकामना मांगता है तो माता जी अवश्य पूर्ण करती है।
सर, हमने यहाँ के मंदिर के बारे में पढ़ा और जाना, जैसा कि पुराणों में भी इसका वर्णन है, ये बताया गया है कि जो सती थी उनके पार्थिव शरीर को लेकर भगवान शिव जो है वो तांडव नृत्य कर रहे थे। उस दौरान भगवान विष्णु ने अपने चक्र सुदर्शन से उनके पार्थिव शरीर के इक्यावन टुकड़े किए थे। उनमें से जो माँ का दिल था वो यहाँ पर गिरा। इस कहानी के बारे में जरा दर्शकों को बताइए।
ये जो आपने बात कही वो सही है। माता जी का हृदय का भाग विराजमान है और विष्णु भगवान ने चक सुदर्शन चक्र से वो छेद किए थे और एक टुकड़ा जो हृदय का भाग वो इधर गिरा था। हृदय मतलब कोमल कोमल होता है और भाव मतलब इधर भाव की पूजा है। अगर आप दिल से कुछ भी मांगोगे तो मिल जाएगा। यहाँ कोई तंत्र मंत्र चलता नहीं है।
मेरा आखिरी सवाल, क्योंकि प्रधानमंत्री की भक्ति आपने देखी है, चाहे वो काशी का कॉरिडोर हो या केदारनाथ का धाम हो या अलग अलग जितने धाम हैं, माँ के प्रति जो उनकी अपार आस्था है पूरी दुनिया देखती है। जब वो मुख्यमंत्री थे, यहाँ के जीर्णोद्धार, यहाँ के डेवलपमेंट के बारे में लगातार आप लोगों के संपर्क में रहे हैं। आज इतने साल के बाद वो दोबारा आ रहे हैं नवरात्रि के मौके पर, तो क्या कुछ खास रहेगा और उनकी भक्ति को आप लोग कैसे देखते हैं, माँ से उनके लगाव को?
गुजरात के मुख्यमंत्री थे तब भी वो मोदी साहब इधर आते थे। आप पीएम बनने के बाद दूसरी बार आ रहे हैं। लगातार ये ambaji mandir नहीं बल्कि दूसरे और भी मंदिर जो है उनके विकास में उनकी रुचि रहती है। और अभी भी उन्होंने एक बड़ा प्रोजेक्ट अंबाजी को प्रदान किया है। रेलवे लाइन की मंजूरी देके बहुत बड़ी उपलब्धि दी है। और इस रेलवे लाइन रेलवे लाइन मंजूरी से इधर जो रोजगार बढ़ेगा, उद्योग बढ़ेगा और जो यात्रिकों की संख्या है उसमें भी बढ़ोतरी होगी।